देखिए आपका संस्कृत के जो पेपर है मिट्रम का किलास नाइन का और अस्री मार्स का आपके रहने वाला है और आपका जो पेपर है चार नवंबर को है ठीक है डेट शिट आ गई है आपने देख लिया होगा और मैं आपको बता दूं कि यह जो संस्कृत का पेपर है यह ऋप्रेक्टिस के लिए और पूरा जो पैटरन है आपके मिट्ट रहए तो अगर आपने पेपर कर लेंगे तो आपको पूरा पता चल लाएं किस तरह की और सबसे बढ़ना में पता हूं op r सेस्टेंगे वन होगा उसमें अपके एंजी होएंगे और आप अपने जो पढ़ लेंगे अच्छे सारे सब्सक्राइब जो चैप्टर है जो उनसे आपके सलेवस में आरे चैप्टर पढ़ लेंगे तो उसमें क्या होगा आप अराम से फिर्स जो नमबर वाले कोशन आपके और यह जो पीडिएफ आप देख रहे हैं इसका लिंग मैंने डिप्सिशन में डाल दिया है तो आप वहां से भी डाउन्लोड कर सकते हैं अगर आपको पीडिएफ नहीं मिल देखे हैं कहीं से ठीक है और इसको सुलूशन की वीडियो मैं डाल दो हूँ जैसे उस पर क्लिक मार्स भी जो है नंबर जुड़ने आपके यह मत सोचने लिए पेपर है ऐसी हो रहे है इसके आपको मार्स भी जुड़ेंगे ठीक है फाइन टर्म में पूरे तो आपको इसके एंसी को होईए तो आपको फ़रा रेक्स में लोड़ाएगा और यह पेपर मैं इसलिए पुरा दिखार हूं कि बच्चे कमेंट करें सेरा में पेपर डाउनलोड नहीं हो रही है पुछ नहीं हो रहा तो जिनका नहीं हो पारा है तो यहां से वह देख सकते हैं और पीडियएफ का लिंक मैंने बना दिया आलग से इस पेपर का तो आप अर कि आप अगर को कि अब कर दो आप कमन करें पूर्च सकते हैं कम्मून बोक्स आपके लिए एविलेबल है ठीक है वह भी डाउट होता पूछे कमंड में ठीक है तो यह मैंने आपको पेपर भी दिखा दें पूरा प्रेट्टिस के लिए तो आप अपना पूल अच्छे से त्यारी करें और इंपोर्टन गोशन जैसे आएंगे वैसे मैं आ आप राम से अपनी त्यारी हो और अच्छे से कर सकेंगी ठीक है